तो बच्चों oogenesis continued, जहां कल हमने छोड़ी थी क्लास उसी के आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। It was secondary oocyte at metaphase second. इसी का ओव्यूलेशन होता है, यस और नो, जिसे हम सो कॉल्ड ओवम बोल रहे थे वो यही है, ब्रैकेट में लिखा भी है बुक में ओवम। अब इसके आगे कुछ नहीं होगा जब तक के स्पर्मेटोजोआ ना आए। During fertilization when spermatozoa arrives, देखिए जरा इसको क्या होने वाला है, ये यहां ले लेते हैं, this is secondary oocyte at metaphase second, ठीक। और अब जब स्पर्मेटोजोआ आया, जब तक ये इससे टच नहीं करेगा कुछ नहीं होने वाला। भाई ये यहां पर है, इतनी दूर है ये, जब तक ये इससे टच नहीं होगा, अटैच नहीं होगा, कुछ हो सकता है। हमने ये कहा कि जो चेंजेस आएंगे वो इसके आने की वजह से आएंगे, तो इसके आने से चेंजेस आने का मतलब क्या है, it should touch this. ये जो सेकेंडरी oocyte है मेटाफेज सेकंड पर, जब तक ये इससे टच नहीं करेगा, इसके पास एक्रोसोम है, एक्रोसोमल एंजाइम है, कौन कौन से, कोरोना रेडिएटा डाइजेस्टिंग एंजाइम, वो यहाँ से छोड़ दिया, जोना पेल-, जोना लाइसिन, जोना पेल्यूसिडा को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम, यस और नो, और फिर हाइलोरोनिडेज। तो अगर हम सिर्फ थियोरेटिकली इस बात को लिख दें यहाँ पर कि ये स्पर्मेटोजोआ आकर के क्या कर रहे हैं, they break down MPF stands for metaphase promoting factor. You know what is the meaning of factor? These factors are proteins. Proteins are factors, proteins are hormones, proteins are enzymes, yes or no? तो एक प्रोटीन था जिसकी वजह से मेटाफेज पर ही सेकेंडरी oocyte रुकी हुई थी, एनाफेज नहीं होने दे रही थी। कौन सी मेटाफेज? मेटाफेज सेकंड, यस और नो? मियोसिस सेकंड शुरू हो गया था। तो ये काम किसने करा? मेटाफेज प्रमोटिंग फैक्टर को किसने ब्रेकअप किया? स्पर्मेटोजोआ ने। ये काम कब करेगा वो? जब ये इसके कांटेक्ट में आएगा।
तो इसको इसके कांटेक्ट में ले जाना पड़ेगा हमें। यस और no? The diagram should be like this. क्या देखा आपने? Tail is shed, shed off, देख रहे हैं? अब मुझे बताइए यहाँ कितनी सेल्स हैं, एक या दो? बोलो। एक तो ये सेल है और एक ये सेल है, दो सेल फ्यूज हो गई, हाँ या ना? अभी भी बहुत कुछ होना बाकी है। हमने क्या पढ़ा था फर्टिलाइजेशन में, वो सारे इवेंट्स आ जाते हैं, right from the fusion of gametes up to the formation of zygote, हम वो सब देख रहे हैं। अभी क्या होने वाला है, spermatozoa breaks down metaphase promoting factor and turns on to APC, anaphase promoting complex. यानी कि अब मियोसिस को खत्म करना है तो आगे चलो, एक बार एनाफेज आ गई तो टीलोफेज भी आ जाएगी अपने आप। The cycle will continue and now this will result into two structures. वो क्या है भाई बच्चों? एक बहुत छोटी सी सेकंड पोलर बॉडी, ये इससे सेपरेट हो जाएगी इसका मियोसिस कंप्लीट होने के बाद। ठीक है, हम क्या लिखते हैं यहां पर, मियोसिस सेकंड is completed. और एक टेम्परेरी स्ट्रक्चर बनता है। एक तो ये बन गई second polar body. First polar body का क्या हुआ था, we are not certain, twelfth की बुक हमारी कह रही है कि वो डीजनरेट हो जाती है, क्या होता है मियोसिस तो नहीं होता उसमें, पुरानी एनसीईआरटी ये बोलती है। अब जो दूसरा स्ट्रक्चर बनेगा वो देखिए कैसा है। मैंने आपको बोला था जो जो मैं बोल रहा हूं वो आपको बुक में पढ़वाऊंगा सारी चीजें, यस और नो। ये है, ये आया, अटैच हुआ, टेल गिर गई, अटैच होते ही टेल, टेल गिर गई। फिर इसका हेड और इसकी मेम्ब्रेन फ्यूज हो गई, यानी कि दोनों के साइटोप्लाज्म फ्यूज हो गए। You can see this. ये एक टेम्परेरी फेज है बच्चों, इसका नाम ओवम रखा गया है, लेकिन ये सिंगल सेल है क्या? नहीं, ठीक है, ये भी सो कॉल्ड ओवम है, बट एक्चुअल नेम इसका क्या है मैं आपको बता दूं। ये कैसा दिखता है ये एनसीईआरटी में बना हुआ नहीं है, लेकिन जो एनसीईआरटी की थ्योरी आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ऐसा ही दिखता होगा।
इसका नाम रखा है ऊटिड, और ये भी लिखा है कि ये टेम्परेरी फेज है। अब इसे ओवम लिख दिया। ओवम सिंगल सेल होनी चाहिए थी, ये सिंगल सेल नहीं है। टेल मी यस और नो, ठीक है। So it's not a single cell, कुछ ऐसा। फिर बुक में लिखा हुआ है कि इससे बन जाएगा जाइगोट, that is two N. कैसे बन जाएगा? ये न्यूक्लियस स्पर्मेटोजोआ का फ्यूज कर जाएगा ओवम के न्यूक्लियस से, तो ये डिप्लॉइड न्यूक्लियस इसका आ गया टू एन और जाइगोट बन गया। मैं क्यों कह रहा हूं ये टेम्परेरी फेज है? क्योंकि बुक में एक सेंटेंस लिखा हुआ है सून आफ्टर। क्या लिखा है बुक में? सून आफ्टर क्या बन जाएगा? जाइगोट। तो बताओ मुझे ओवम कहाँ है? इसको कह रहे थे ये सेकेंडरी oocyte है, इसको कह रहे थे ये ऊटिड है। बुक में ऐसे ही लिखा है, you will see everything. Book में कभी ऊटिड को ओवम कह रहे हैं, कभी सेकेंडरी oocyte को ओवम कह रहे हैं, और ऊटिड तो एक सेल है ही नहीं। जब तक स्पर्मेटोजोआ फ्यूज नहीं करेगा तब तक कुछ नहीं होने वाला ही है। And every ovulation is not followed by fertilization. So that means after every ovulation you will only have secondary oocyte at metaphase second. But if fertilization occurs, when spermatozoa arrives, what happens? This is in front of you. इन सारी बातों को पढ़ लें एक बार बुक से, फिर आप इसे नोट करिएगा। पेज नंबर 51 देखिए, मैंने आपको कल भी बताया था कि उन्होंने जो मेन इंपॉर्टेंस दी है वो जोना पेल्यूसिडा को दिया है, कोरोना रेडिएटा को इंपॉर्टेंस ही नहीं दी है। If you can see figure 3.10, इसमें भी जोना पेल्यूसिडा बना हुआ है जिसको पेनिट्रेट करके स्पर्मेटोजोआ पहुंचा है, और बाकी सबके लिए अब इम्परमिएबल हो गया ये, यस और नो। लेकिन ये reaction membrane of the ovum में हो रहा है। सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा इन्होंने कुछ वो भी दिखाई हैं, और उसके अंदर ये पिंक कलर की है, ये जोना पेल्यूसिडा है, यस और नो, पिंक वाली है। फिर उसके बाद में ब्लैक ओवम की मेम्ब्रेन बना दी है, देख रहे हैं, सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा, उसके अंदर फिर, अ, पिंक या आप मान लीजिए जो ग्रीन वाली है, डार्क ग्रीन, वो शायद जोना पेल्यूसिडा है, है ना। और फिर पिंक वाली जो है ओवम की मेम्ब्रेन है, ऐसे हम समझ सकते हैं, क्योंकि इसमें ना ये लाइन समझ में नहीं आ रही है मेरे यहाँ बुक में, डायग्राम में, might be clear in your book, ठीक है। तो corona radiata, then zona pellucida, and the pink one is the membrane of the ovum. Let us see what they write in the last paragraph of page 51. The process of fusion of a sperm with an ovum is called fertilization. फिर ओवम बोल रहे हैं ये।
है ना। और स्पर्म बोल रहे हैं, स्पर्मेटोजोआ बोलना चाहिए, स्पर्मेटोजोन बोलना चाहिए, एक ही का होगा ना फ्यूजन तो। अब ये कह रहे हैं during fertilization a sperm comes in contact with zona pellucida layer of the ovum, इसी को इंपॉर्टेंस दी इन्होंने। And induces changes in the membrane, किसकी मेम्ब्रेन? ओवम की मेम्ब्रेन, सो कॉल्ड ओवम की मेम्ब्रेन, सेकेंडरी oocyte की membrane, that blocks the entry of additional sperm. ये हम कल लिख चुके हैं। This is how polyspermy is prevented and this is monospermy. Thus it ensures that only one sperm can fertilize an ovum. The secretion of acrosome helps the sperm enter into the cytoplasm of the ovum. ये लीजिए साहब, एक्रोसोम के सिक्रीशन से ये हो गया, ठीक है, दोनों जुड़ गए आपस में। ये बनेगा कि नहीं बनेगा? अच्छा, अगर हम टीचर के साथ ना पढ़ें, खुद से पढ़ें, तो शायद हम ये पूरा अंदर पहुंचा दें। टीचर ने बता दिया आपको कि बेटा टेल गिर जाएगी और फिर ऐसे फ्यूजन होगा, अभी न्यूक्लियाई फ्यूज नहीं करेंगे क्योंकि आगे बुक में लिखा हुआ है, जब बुक का पढ़ लेंगे फिर फ्यूज कराएंगे। Secretion of the acrosome helps the sperm enter into the cytoplasm of the ovum through the zona pellucida and the and the plasma membrane. अगली लाइन आपके लिए बहुत ही आपको कॉन्फिडेंट बना देगी कि हाँ जो आज हमने पढ़ा देखा वो सही है। This induces the completion of meiotic division of the secondary oocyte. यहां पे भी नहीं होगी मियोसिस कंप्लीट, यहां पे भी नहीं होगी कंप्लीट, यहां पे कंप्लीट होगी जब ये पूरा फ्यूज कर जाएगा इसके साथ, ठीक है। अब मियोसिस सेकंड कंप्लीट हुई, इससे पहले नहीं हुई। किसके आने से हुई? इसके आने से हुई। ये नहीं आएगा तो नहीं होगी। आप समझ रहे हैं? आगे बढ़ते हैं। The second meiotic division is also unequal, यानी कि फर्स्ट में भी सेकेंडरी oocyte बड़ा था और फर्स्ट पोलर बॉडी छोटी थी, ये भी अनइक्वल है। And results in the formation of a second polar body, ये निकाल दी बाहर, एंड ए हैप्लॉइड ओवम जिसका नाम ऊटिड है। तो ये हैप्लॉइड ओवम अकेला नहीं है बच्चों, क्योंकि इससे पहले बुक ने लिख दिया fuses the cytoplasm enters into the cytoplasm of the ovum. किसका साइटोप्लाज्म? स्पर्मेटोजोआ का साइटोप्लाज्म, ये एंटर कर गया, यस और no, into the cytoplasm of the ovum. तो इस पूरे स्ट्रक्चर को हम एक सेल नहीं मान सकते, है ना, ये इसके साथ ये जुड़ा हुआ है।
फिर ये लिख रहे हैं soon the haploid nucleus of the sperm and that of the ovum fuse together to form a diploid zygote. ये रहा, कहां है ओवम? या तो सेकेंडरी oocyte है या फिर ऊटिड है, देख रहे हैं आप। लेकिन आपको जहां जहां सेकेंडरी oocyte लिखे वहां वहां ब्रैकेट में ओवम लिखना है, आप समझ रहे हैं। जहां ऊटिड लिखेंगे वहां पर भी ब्रैकेट में ओवम लिखना है, जैसे हमारी बुक हमको सिखा रही है, ठीक है। How many chromosome will there be in zygote, this you know, है ना, 46। जाइगोट के तो पूछ रहा है, हाँ या ना, ठीक है। चलिए अब इसको कंप्लीट करिए, then we are moving on to menstrual cycle. बल्कि उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक और करेंगे, then will move on to menstrual cycle.
तो मैं बता देता हूं। Vitelline gland is the gland that secretes yolk. ठीक है, हमको पता है कि yolk is rich in, uh, fats, lipids, और लिपिड्स में एक नाम हमने क्लास 11th में पेज नंबर 145 पर पढ़ा था, लेसाइथिन, उसका स्ट्रक्चर भी बना हुआ है, वो एक फॉस्फोलिपिड है। लेसाइथिन क्या है? ये हमको एग्जाम्पल दिया हुआ है पेज नंबर 145 क्लास 11th NCERT book. वहां पर बहुत सारे मोनोमर्स बने हुए हैं बायोमोलिक्यूल के, शुगर्स भी बनी हुई हैं, अमीनो एसिड भी बने हुए हैं। तो वहां पे एक फॉस्फोलिपिड भी बना हुआ है लेसाइथिन। क्या नाम है? Lecithin. It is a phospholipid. ठीक है, तो जैसा कि बच्चों ने देखा अभी पेज नंबर 51 पर जो डायग्राम बना हुआ था वहां पर लिखा हुआ है पेरी वाइटेलाइन स्पेस, यानी कि वो स्पेस जो यॉक के चारों तरफ है। Although human egg is devoid of yolk. ठीक है, अब इस यॉक के लिए जो वर्ड हम यूज करते हैं, योक भी बोलते हैं इसे, योक, वो यूज किया जाता है लेसाइथल। समझ रहे हैं क्यों? क्योंकि lecithin is the main phospholipid जो हमको पढ़ाया जाता है। योक के लिए वर्ड यूज होता है लेसाइथल। जैसे अगर हमसे कोई पूछे कि भाई बर्ड्स के एग में योक कम होता है कि ज्यादा, तो आप पूछेंगे किससे, कंपैरिजन तो करके बताइए। तो मैं बोलूंगा इंसेक्ट के एग से। तो आप कहेंगे बर्ड्स के एग में तो बहुत योक होता है, तो आप कहते हैं उनके एग होते हैं मेगा लेसाइथल। समझ में आ गया क्यों? बहुत सारा योक है उसके अंदर। और इसी तरह से इंसेक्ट्स के जो एग होते हैं वो माइक्रोलेसाइथल हो गए, उसमें छोटा सा योक है। अगर एग में योक बिल्कुल बीच में रखा हुआ है तो हम उसे बोलते हैं सेंट्रोलेसाइथल। समझ गए क्यों? क्योंकि yolk is place in the centre of the egg. और ह्यूमन एग को क्या बोलते हैं? एलेसाइथल। क्या मीनिंग हुआ? Human egg is devoid of yolk, तो उसे बोल दिया एलेसाइथल। तो lecithal, lecithin, phospholipid, yolk, vitelline gland, ये सब एक दूसरे से रिलेटेड हैं। ठीक है, और ये काम भी गोल्गी कॉम्प्लेक्स करता है। कितने फंक्शन है गोल्गी कॉम्प्लेक्स के इंपॉर्टेंट वाले। उधर एक्रोसोम का बनाना, इधर यॉक का फॉर्मेशन भी गोल्गी कॉम्प्लेक्स के चारों तरफ ही स्टार्ट होता है, because egg is a cell, don't forget, egg is a cell and cell contains cell organelles, yes और नो। अब ग्लैंड का मतलब क्या होगा? It might be a cluster of cells, tissue भी हो सकता है, ऑर्गन भी हो सकता है, लेकिन अगर सेल के लेवल पर देखेंगे तो यॉक का फॉर्मेशन कौन कर रहा है? Golgi complex. रूट हेयर का फॉर्मेशन भी वही करता है प्लांट्स में, समझ रहे हो? और जो सेल प्लेट बनती है ना सेल वॉल से पहले, वो भी गोल्गी कॉम्प्लेक्स। इलेवेंथ क्लास में इतनी हल्की पढ़ाई कर दी बच्चों की, सिलेबस इतना इजी कर दिया कि मज़ा ही नहीं आता पढ़ाने में। लेकिन अगर जानेंगे ये सारी बातें तो गोल्गी कॉम्प्लेक्स की इंपॉर्टेंस समझ में आएगी कि देखो भाई क्या इंपॉर्टेंस है, उधर एक्रोसोम बना दिया, इधर योक का फॉर्मेशन कर दिया। तो ये vitelline word is use for yolk. Rub कर दूं इसे?
तो पेज 145 देखेंगे एनसीईआरटी बुक क्लास 11 का आज घर जाकर के नहीं, वहाँ आपको पता चलेगा कि yes lecithin is there, phospholipid है, उसका नाम भी लिखा है फॉस्फेटिडाइल कोलिन। लेसिथिन का नाम होता है फॉस्फेटिडाइल कोलिन। अच्छा, आप लोगों को ना पेज 46 लास्ट पैराग्राफ ये पढ़ना है। 11th क्लास में चैप्टर 17 याद है? हाँ, breathing and exchange of gases. वहाँ पर आपने पढ़ा था कि रिब्स के बीच में जो मसल्स होती हैं वो क्या कहलाती हैं? इंटरकोस्टल मसल्स। और ये इनके आगे बड़ी सी मसल है pectoralis major muscle. This is pectoralis major muscle. You know pectoral का मतलब होता है शोल्डर के पास, और रिब के बीच में जो मसल हैं these are intercostal muscles. This is the outgrowth of skin, this is called areola. जिस तरह से टेस्टिस में हमने क्या बनाए थे बेटा, टेस्टिकुलर लॉब्यूल, है ना, इसी तरह से मैमरी ग्लैंड के अंदर भी चेम्बर होते हैं जिनको हम बोलते हैं मैमरी लोब्स।
How many are there in one mammary gland? 15 to 20. Lobes बोलते हैं, छोटे होते हैं तो आप लोब्स को लोब्यूल भी कह सकते हैं, बट यहाँ पर लोब ही बोलना है ना। These are 15 to 20 and there is variable amount of fat. This there is variable amount of fat. Adipose tissue कहते हैं ना, फैट को एडिपोज टिश्यू बोला जाता है। फैट डिपो, डिपो का मतलब जहाँ चीजें डिपॉजिट होती हैं, डिपो। ऑलराइट। अब ये जो मैमरी लोब है इसके अंदर सेल के क्लस्टर होते हैं। सेल के क्लस्टर को कहते हैं एल्वियोलाई, सिंगुलर एल्वियोलस, जैसे हमारे लंग्स में भी थे, यस और नो, एल्वियोलस। तो इसी तरह से यहाँ पर भी सेल के क्लस्टर्स हैं, so many of them are there. ये सेल के क्लस्टर्स हैं एल्वियोलाई। और ये सेल्स कैसी होती हैं जानते हैं? Glandular cells. आप ये बोलेंगे कि एल्वियोलाई की cells are secretory in nature. Gland किसे कहते हैं बच्चों? जो सिक्रीशन करे उसे ग्लैंड बोलते हैं। तो ग्लैंडुलर टिश्यू से भरा हुआ है, फैटी टिश्यू से भरा हुआ है और ग्लैंडुलर टिश्यू से भरा, भरा हुआ है। दिस इज एल्वियोलस, जिसमें कैसी है? सिक्रीटरी और ग्लैंडुलर टिश्यू। सेल्स के ग्रुप का नाम है टिश्यू। तो सिक्रीटरी सेल्स हैं एल्वियोलाई की वॉल में, और जो मिल्क सिक्रीट होगा, देखिए दो बातें याद रखनी है बच्चों आपको, मिल्क सिक्रीशन और मिल्क इजेक्शन, दोनों में डिफरेंस है। क्वेश्चन को ठीक से पढ़ना है। मिल्क का सिक्रीशन जो होता है वो प्रोलैक्टिन का काम है। किसका? और ये हार्मोन आता है पिट्यूटरी ग्लैंड से। P for prolactin, P for, ऐसे याद कर लेना, पिट्यूटरी ग्लैंड। तो पिट्यूटरी ग्लैंड से प्रोलैक्टिन आया, मिल्क का सिक्रीशन तो हो गया है ना। लेकिन दूसरी बात क्या है? मिल्क इजेक्शन वो तब तक नहीं होगा जब तक कि ये नहीं होगा। ऑक्सीटोसिन, इसको बर्थ हार्मोन भी कहते हैं, हैप्पी हार्मोन भी कहते हैं। जब हम बहुत ज्यादा खुश होते हैं ना मेंटली, तब भी इसका सिक्रीशन होता है। तो this happy hormone also, alright. और ये मिल्क का इजेक्शन कराता है। अभी क्या हो रहा है, एल्वियोलाई पहले कंप्लीट कर लेते हैं।
बहुत सारे होंगे बट हम उतने नहीं बना रहे, वरना फिर ये डायग्राम बहुत ज़्यादा you know what complicated हो जाएगा। ठीक है, ये देख रहे हैं डक्ट्स निकल रही हैं यहाँ से, एल्वियोलाई से क्या निकल रही हैं, डक्ट्स निकल रही हैं। ये बहुत फाइन ट्यूब होती हैं तो इसीलिए इनका नाम है ट्यूबूल, मैमरी ट्यूबूल। मैं लिखूंगा इस पे नंबर वन। यहां पर मिल्क का सिक्रीशन हुआ और एल्वियोलाई का जो ल्यूमेन था, जो कैविटी थी, वहां मिल्क स्टोर हुआ। अब ये जो मिल्क आगे बढ़ा तो ये इस रास्ते से आगे बढ़ा, इस रास्ते का नाम रख दिया हमने मैमरी ट्यूबूल। इस पे लिख दूंगा नंबर टू। अब बहुत सारे मैमरी ट्यूबूल्स बच्चों आपस में जुड़ जाएंगे, तो और फाइन रूट्स बन जाएंगे यहां पर, जिनको बोलते हैं मैमरी डक्ट्स। ठीक है, ये जो पार्ट आप देख रहे हैं ना, ये देखिए, इसको मैं थोड़ा शेड कर देता हूं तो आपको क्लियरली दिखेगा। ये थोड़े थोड़े फूले हुए हिस्से हैं, बल्ज स्ट्रक्चर्स हैं ना ये। तो ये जो बना रास्ता, इनका नाम है मैमरी डक्ट।
ये हुआ नंबर थ्री। उसके बाद में आप देख रहे हैं ना कुछ ऐसे स्ट्रक्चर है, देखिए, देख रहे हैं जिसको शेड किया है मैंने, ये देखो ना, ये ये ये, these are called mammary ampulla. Ampulla किसे कहते हैं? फूला हुआ स्ट्रक्चर, मैमरी एम्प्यूला। और फिर वहां से निकलती हैं लैक्टिफेरस डक्ट्स। क्या लैक्टी मतलब मिल्क के लिए वर्ड यूज करते हैं बच्चों, लैक्टी। क्या मिल्क के लिए वर्ड यूज होता है? क्योंकि मिल्क में जो शुगर होती है उसका क्या नाम है? Lactose. Lactose is milk sugar. आप भूल गए क्या? आप अब उस वक्त तो आप बहुत छोटे थे जब आपने ये पिया होगा, लेकिन आपके भाई बहनों ने तो देखा होगा आपने लैक्टोजन डिब्बे आते हैं ना मिल्क पाउडर के जो बच्चों को दिए जाते हैं इन्फेंट्स को, तो उसका नाम भी लैक्टोजन है। तो लैक्टोज इज मिल्क शुगर, इसलिए मिल्क से रिलेटेड हर चीज का नाम लैक्टो। अगर मदर बेबी को नर्स कर रहे हैं तो हम क्या बोलते हैं? लैक्टेटिंग मदर। ठीक है, if mother is nursing the baby तो हम क्या बोलते हैं? She is a lactating mother. समझ रहे हो बात? So these are lactiferous ducts through which the milk is sucked out by the baby. ये इसकी ओपनिंग्स बना देंगे यहाँ ऐसे in the nipple. This is lactiferous. Lacti का मतलब और फेरा मींस जी। स्टार बना देना इस पे क्योंकि लास्ट लाइन बुक में इसी की लिखी हुई है, through which the milk is sucked out. Lactiferous milk bearing duct, ये क्या हो गई? नंबर फोर एम्पुला, नंबर फाइव ये आ गया समझ में? एल्वियोलस की कैविटी बेटा, उसके बाद मैमरी ट्यूबुल, फिर मैमरी डक्ट, फिर मैमरी एम्पुला और फिर लैक्टिफेरस डक्ट। सीक्वेंस मत भूलिएगा, वन टू थ्री फोर फाइव।
If you can give me five minutes तो मैं इसको आज कंप्लीट ही करूं। रब करूं बच्चों, कंप्लीटेड। हम्म, फिर चार दोस्तों की कहानी सुनाऊं, इस बार दोस्त दो की नहीं चार की।
तो च-, चार दोस्तों ने क्या करा भाई, एग्जामिनेशन हॉल में एक घंटा लेट पहुँचे, पिक्चर देख रहे थे बैठे हुए, उन्हें याद आया आज पेपर है, जल्दी से कहा अरे यार एक ही गाड़ी निकाल लो, उसी से चल रहे हैं चारों, कार से पहुँच गए। तो टीचर ने कहा, आईटी की कहानी है ये, टीचर ने कहा लेट कैसे हो गए? बोले अरे वो सर कार से आ रहे थे ना, हमने सोचा पेट्रोल बचाएँ तो चारों एक ही गाड़ी से आ रहे थे, उसके टायर पंचर हो गया। बोले चलो चलो बैठो जल्दी एग्जाम दो। उन चारों को अलग अलग एक कमरों में बिठा दिया गया और सबको एक ही सवाल दिया गया पचास नंबर का, कौन सा टायर पंचर हुआ था। चार ऑप्शन थे, front left, front right, back left, back right. सबने अलग अलग आंसर लगाए। You know teachers are teachers, बच्चे समझते हैं हम होशियार हैं। चलो write down about mammary gland, लिखिए जल्दी से, इसका नोट लिख लीजिए। It will hardly take five minutes of yours. Mammary gland, a functional mammary gland is the feature A functional mammary gland is the feature of all fertile female mammals. ठीक है, हमारी बुक ने क्या लिखा है? हमारी बुक ने लिखा है a functional mammary gland is the characteristics of all female mammal, और हमने क्या लिखा है? All fertile female mammals. Difference समझ में आ गया आपको? All right, these are paired structures, these are paired structures containing variable amount of fat. These are paired structures containing variable amount of fat and glandular tissue, and glandular tissue, glandular tissue. Full stop, change the line. This tissue is divided, this tissue is divided into 15 to 20, into 15 to 20 mammary lobes in each mammary gland. 15 to 20 mammary lobes in each mammary gland. Full stop, change the line. Each mammary lobe has, each mammary lobe has cell clusters, cell clusters, bracket में लिखिए alveoli, bracket में लिखिए alveoli, bracket close, that secretes milk, that secretes milk under the influence of hormone, that secretes milk under the influence of hormone prolactin, under the influence of hormone prolactin, full stop. Change the line. The alveoli opens into, the alveoli opens into mammary tubules, the alveoli opens into mammary tubules, ये which join to form mammary ducts, which join to form mammary ducts, comma, comma नहीं बल्कि and लिख दीजिए, and several of such ducts, and several of such ducts join to form, join to form wider, W I D E R, wider mammary ampulla, this one, wider mammary ampulla, which are connected to, which are connected to lactiferous ducts, this one, lactiferous ducts, through which the milk is sucked out, through which the milk is sucked out. We'll continue in the next class with menstrual cycle.